अब आईए हम बात करते हैं 12 राशियों की बारे में कि 12 राशियां कि क्या इस्तिती है आज कौन विदेश जाएगा किसको धनलाब होगा किसकी प्रकति होगी किसके घर में किलकारी गुजेगी किसके घर में सानाई बजेगी किसके घर में सुभा और मंगली कारे होगा कौन प परियो करने साब का भगोदे होगा किस रंग के प्रयोकरेंस आपको अपार स forgalda मिलेगी सौधानी क्या बढते हेंगे ऊपाई क्या करेंगे है आए सुरुबात करते हैं मेश-राषिस है जो मेश-राष्य ले जातक है आज आपको बड़ा गुस्धा आ सकता तो तो गुस्से पनियंत्रन करें, आज का दीर आपके लिए बहुत अच्छा है, बिजनेस शित्याद में आपकी बढ़ोत्री होगी, आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, बैपार और वेशाय में नए प्रकार के डील होंगे, नए डील से आपको काफी लाब मिलेगा, परि परतनी को नोकरें मिल सकती है, आज आपके अध्यात्मिक प्रगति होगी, सौधानी के अपरतनी है, एक आगर होकर के अपने कर्व चत्र में लग जाई है, आपको बड़ी सा पलता आपकी राह देख रही है, उपाय क्या करना है, भगवान सुर्य देव को जला विश्यक कर है, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है, परिशितियां अनकूल है, आपको लगेगा कि जीवन समाने चल रहा है, लेकिन दो पार के बाद एक्स्ट्राइडिनरी होते हुए दिख रहा है, जो भी आपने सोचा हुआ है, जो प्लान किया हो कार्याप का संपन्न होगा स्वास्त में थोड़ा सा उतार चड़ाओ की सिति आ सकते हैं, तो हेल्थ पर विसेज ध्यान रखें, परिवार में सुभर मंगली कारिव हो सकता है, इसकी प्रबल योग बन रहा है, आर्थिक की सिति को ले करके थोड़ी चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है, परिवा क्या करना है, शफिद रंग का वस्त्रदान करें, आटा दान करें और भगवान स्यू की अरातना करें, शुभं के साथ सुभरंगे बैगनी, लक्मीटर राठ हरी कृष्म, बात करते हैं मिथूराशी की जो मिथूराशी के जातक है, आज आपके परिवार के साथ कहीं बाहर गोमने जा सकते है, परिवार में वैस्तता रहेगी, परिवार को अच क्वालिटी टाइम देने का समय आ गया है, स्वास्त उत्तम रहेगा, बैपार में, बैवसाइब में, आर्थिक लाप की सिती मजबूत हो रही है, इसमें ब्रिद्धी होगी, कोई नही प्रकार का सब्सक्राइब मिल सकता, आर्थिक चत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, किसी भी स्टेंजर से लिंदे न करें, गुस्ते पर कंट्रोल करें, माता पिता की बात को सुने, किसी की बाहकावे में ना हमें, सौधानी के अपरतनी पॉजिटिव सोचे, निगेटिव न सो पाय क्या करना है, हर आचारा गाय को खिला में, सुभांके 6, सुभांके 6, सुभांके 6, ग्रीन, लख मीटर 8, हरी किसी, बात करते हैं करकराशी की, जो करकराशी की जातक है, आज कर दिन आपके लिए बेहतरीन है, अपने समय का सुद्विप्यों करिए, मन पर नियंतरा मिलेगी, अगर आप बैपार करना चाहिए, तो उसे लाव मिलेगा, बैऊशाय नया खोल सकते हैं, आएके नए संसनों में ब्रिद्दी होगी, परिवार में मान सम्मान बढ़ेगा, आज आप कोई बड़ा नेर्ड़े ले सकते हैं, जो परिवार के लिए परत्यासी परित्याग करें, उपाय क्या करना है, लाल वस्त्र दान करें, जुरुत मन को भोजन कराईए, गाय को रोटी गुड किलाना न भूलिए, सुबंके आठ सुबरेंग आस्मानी, लक मिटर है आठ, हरी क्रिश्न, बात करते हैं, शिंघ राशी की, जो शिंघ राशी की जातक ह लेखा जबकि वैपारी किस्ति बहुत अच्छी होगी, नए प्रकार के वैपार करने का उसर मिलेगा, प्रापल्टी त्याद में अगर पूजी निवेस करते हैं, ता आपके लिए अच्छा रहेगा, माइन से रियल स्टेट, प्रापल्टी, कंस्ट्रक्शन में अगर आप पूजी लगाते हैं ता आपकी लेच्छा रहेगा, शेयर और ट्रेडिंग में पूजी निवेस करने से बचें, बिदेश में नया वेऊशाइक खोलने का उसर मिलेगा, लेखा कित्यादी जद्यादी आप हैं, साहितिक छट साब को लाब मिलेगा, आएके संसादुनों में बढ़ोतरी होगी, अगर आपका कोई भी नयाले में बाद विया चल रहा होगा, तो समय आपको बिजए स्री मिलेगे, परिशानी आपकी दूर होगी, आज कोई अच्छा समाचार मिल सकता है, परिवार में नयाकार होगा, आपका समय काफी अच्छा चल रहा है, आलशे का परता करिए, और साधानी के अबरते हैं, गुस्ते पनियंत्रा रखे, उपाय क्या करना कोई भी कारते हैं, सोच समझ के करें, प्लानिंग करके करें, बीच में छोड़ने के लिए न करें, सुबंके पांच सुबरंग हिलाल, लग मीटर है आठ, बात करते हैं कन्याराशी की जो कन्याराशी की जातक हैं, आज आपको लेखन और साहित के चेतर से धन मिलेगा, शेयर ट्रेडिंग में धन मिलेगा, माल सम्मान प्राप्ट होते हुए दिख रहा है, जमीन जायदात के कारियों से लग मिलेगा, अगर खरित परोक्त करते हैं नही तरह के कारियों में, ट आपका अच्छा होगा जदी आप फिल्म बनाना चाहते हैं कहानी लिखना चाहते हैं अच्छा है आज कर दिन अच्छा है फाइव बात करते हैं तुला राशी की जो तुला राशी की जातक है आज आपकी जो भी महतों का इंचाहें पूर्ण होगे कारों प्रगत होगी माल सम्मान में बढ़ोतरी होगी रोजी रोजगार के छेत्र से बड़े पैमाने पर धनलाब होती हुए दिख रहा है आयात ने रियात का होते हुए दिख रहा है मित्रों का सहयोग मिलेगा पत्नी का सहयोग मिलेगा पत्नी को नोकरी मिल सकते पत्नी की हेल्थ में जबर्दस्त सुधार आएगा सौधानी के अबरत नहीं है आत्म सम्मान को लेकर के चिंतित नहों उपाय क्या करना माता लश्मी जी की अराधना कर ओम हिरिंग स्रिम क्लिम महालक्ष्मी मंगर है आगज आगज इस मंत्र का कमल गट्टे के माले से आप जब करी आप देखेंगे आपके घर में लक्ष्मी की वर्सा होगी सुभं के दोशुब्रेंग नीला लक्मी टेरे साथ हरे कृष्णा बात करते हैं ब्रिश्यक राशी की जो ब्रिश्यक राशी की जातक है आज आपको गुस्सा नहीं करना है गुस्से पर कंट्रोल करना है आपने रिष्टों के प्रति कांसेंट्रेट हुए रिष्टा तोड़ी ने रिष्टा बनाईए चारों तरफ से दनलाब होगा परिवार में शुभ और मांगले कार होने स से मनपर्शन रहेगा भाई बहनों का सुख में लेगा भाई बहन आपकी मदद करेंगे नए इंड़स्ट्री लगा सकते हैं खिलाडियों के लिए समय बहुत अच्छा है प्रापल्टी ता खरी सकते ध्यान रखना कि कोई भी विवादित प्रापल्टी ता दिना खरी नहा सकता है लेकिन अध्यात्मिक सक्ति आपकी मदद करेंगी कोई भी घटना घटनी है उसका आपको पूरवाबास हो जाएगा तो उसके दिसानिर्टेशन में कारिकरी माता-पिता की राय को सुनिये और बच्चों की टेरेटरिम दखल अंदाजी न करें परिवारे की सिती सुबंके आठ सुबरंगे केशरिया लक्मितर आठ हरे कृष्णा बात करतें धनुराशी की जो धनुराशी की जातक हैं आज आपको गुसा बहुत आएगा अपने गुसे पर नेंतरल करें नहिताब के संबंदो में कटुता आ सकती है संपाद की कारियों से धनलाब होगा मा आर्थिक चत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा बैपार से लाव होगा बैपारी के सती मजबूत होगी सिक्षा के चत्र से धनलाब मिलेगा नोकरी त्यात कर सकते हैं मंदिर का निर्मान कर सकते हैं पांडित कर में रूची बढ़ेगी छोटी-छोटी बात को लेके पर सुब हंके 9, सुब हंके पीला, लक मीटर है 8, हरी कृष्णी बात करते हैं मकर राशी की, जो मकर राशी की जाता है कहाँ ध्यान रखना के दुरूत गटकी गारी नहीं चलानी है किसे से बाद भी बाद ना करें और गुसे में कोई भी निर्णे ना ले नहीं आपको भारी नुकसान हो सकता है अपने माता पिता की बात को सुने, पत्नी की बात को सुने, बाद भी बाद ना करें नए प्रकार के बैपार खोलने के आफ़र मिलेंगे सुबह और मांगले कारी होने का यूग बन रहा है भूमी भून जमीन जायदाद खरिदने का आफ़र मिलेगा रोग और सत्रों परास्त होंगे आज आज आपको नए तरह के कारियों से धनलाब मिलेगा परिवारी किस्ति अच्छी होगी बच्चों से थोड़ा सा मन मुटाव हो सकता है पत्नी से थोड़ा बाद विवाद किस्ति बनी रहेगी और कोई अग्याद ब्यक्ति आज आज आपको धोखा दे सकता है अग्याद ब्यक्ति से कोई भी लेन देन न करें सौधानी के अबरतनी है बैपर कंट्रोल करें उपाय क्या करना गाय को रोटी गुड़ खिलावें काला कंबल दान करें सुभंके 8 सुभंके जामुनी कलर लक्मीटर 8 हरीकृत बात करते कुम राशी की जो कुम राशी की जातक हैं आज कर दिन आपके लिए बहुत अच्छा है सुभ कारे होने का योग बन रहा है कुछ सुभ समाचार मिल सकता है भाई बहुनों के लिसमें बहुत अच्छा है रोजी रोज़गार के चित्र में किया गया प्रयास सार्थ ठक होगा सुख समरिद्धी में बढ़ोतरी होगी नए प्रकार के बैपाद कर सकते उसका खास्तोर से जो मेनेजमेंट के लॉग के फिल्ड में उनको काफी लाप मिलेगा जदिया आप मेडिकल के फिल्ड में इंजिनिरिन के फिल्ड में या बाय टेक्नोलिक्स अगर विदेश चाके पढ़ना चाहते तो उसके लिए समय आपका अच्छा है खिलाडियों के लिए खे फिल्ड अंदाची नकर रुपा पहिरी नजा रखे उनको गाइट करिये और उनको इंकरेश करें उनकी आलोचना करने से बचिये उपाय के सौधानी के अपरतने शिर्म निर्ड वचे और हेल्थ पर विशेज ध्यान दे उपाय क्या करना है गाय को हराचारा खिला में सनी की साड़े साथी में चल रहाए तो बात वी बात ना करें छोटी छोटी बात को लेके परिशान भावेश्वा के कोई कारें न करें इमोशन पर नियंत्र नक है बान्डी से दहनलाव होगा कीमती सला से धन हरजित करेंगे समय का सोधुपयोग करें आलर समय भरबाद ना सिक्षा के च्छतर से लाव मिलेगा जदे आप टेकनिकल फिल्ड में कोई भी एक्सपोल्ट इंपोल्ट करना चाहते हैं विदेश से तापको धल लाव मिलेगा आप विदेश में होटल एताद खोल सकते हैं आपने हेल्थ को लेकर के सच्छित रहिए सौधानी के अब रतने स के दिन जन्में जात्कों के बारे में आज जिन दर्शकों का जन्दिन उनके जन्म दिन की बहुत बहुत बदाई धेरू सूब कामना है आपका जन्दिन सुभ हो मंगल मैं हो आपको प्रगत करिए आगे बढ़िए और आपको सुख समरेदी यस पत परतिश्टा में बढ़ दो जाता हैं तो आकसा बावाली नहीं होता है और किसी के बहए काओ में नहीं आते हैं बहुत ही दूर तरशी होते हैं खाने पीने के सोखिन होते हैं एक अच्छे दोस्त होते हैं शत्रू भी बहुत अच्छे होते हैं इनकी दोस्ती मितरता और सत्रुता दोनों जबर्दस्त होती है हुइत तो हबरसाब के लिए काफी अच्छा होगा माली हालत अच्छी होगी पतनेका सुक मिलेगा, आपका दामपत्य जी ओन अच्छा होगा, परिवारी के इसित भाछ़ और बहुत अच्छी ओगी, भौंभ aउनपाहन, खरिद्ने का अथर मिले इसमें उत्रोतर प्रगत होगी भागोदे होगा यह समय पूरा स्वर्णिम रहेगा माली आलत अच्छी रहेगी माता पिता का सुक मिलेगा माता पिता की हेल्थ को लेकर के चिंता समाप्त होगी आपको अपने हेल्थ के प्रत्वरा सचेत रहने की जुरत है तिब रगत की गा आप करें आप देखेंगे कि माली हलत बहुत अच्छी रहेगी अब आई यह हम बात करते हैं गुरू के नुष्खे की गुरू के नुष्खे माज हम आपको बताएंगे कि जो बुद्ध है ग्रहों का राजकुमार माना जाता है जोतिश में कन्या और मित्वन राशी के स्वा ग्रह अगर अच्छे जगा पर है अच्छी जगा बैठा हुआ है तो सब अच्छा होता है अगर बुद्ध मजबूत होता है जीवन में सब कुछ बहुत ही शांदार होता है ब्यक्ति प्रगत करता है ब्यक्ति के बहुत एक चमता बहुत अच्छी होती है लेकिन जदि आप को दुख मिलता है आप जुआ सट्टा और कई महत्मुन कारियों से आपको नुक्सान होने लगता है और आपकी आर्थी किस्ति नेड़े लेने की चम्ता कमजूर हो जाती है संतान से कष्ठ होता है गले अत्वचा के रोग इचिंग इताद होने की संभाना बढ़ जाती है नम आपकी जीवन सांदार हो और बुद्ध के वज़े से आपको कोई परशानी नहीं होता है आईए हम आपको बताते हैं कुछ छोटे-छोटे उपाए जिसको करने से आपकी जीवन में महान उन्नत याएगी कहते हैं कि बुद्ध को हलके सुभाव वाला सुवक्ता सुन्दर बोलने वाला और अच्छा दिखने वाला उसका व्यक्ति तो बहुत आकर्शो का प्रभावसाली होता है ऐसे लोगों को हरे रंग की चीज़ों का परियोग करना चाहरा वस्त्र दान का अगर वस्त्र नहीं पान पाते हैं तो आप हरे रंग का रुमाल रख लें और जज़ बुद्ध कमजोर है तो हमेशा हरे रंग का रुमाल अपने पास रखना चाहिए हरी मुंग किसी जरुतमन्द व्यक्ति को दें गाय को हरा मटर खिलावें गड़ेश को हरा दुर्वा अर्पित करें बुद्धवार के दिन क्या करें कि भगवान सरी गड़ेश को उनके आरा आए तब वान सरी गड़ेश की आराधना करिए इससे आपका बुद्ध काफी अच्छा होगा और यहरी दूम यह दुर्वा इनको जुरूर अर्पित करिए मोदक अर्पित करिए जिससे आपका बुद्ध प्रवल होगा और आप को खुश्या मिलेगी आपको तो तो इस मंत्र का जब करना आपके लिए अच्छा रहेगा गाय को रोटी गूर जुरू खिला में जिससे जीवन में खुशी आएंगी यह कारे आपके लिए बैतर रहेगा तो मैंने छोटे-छोटे उपाय बता अगर यह करते हैं तो आपके लिए बैतर हो भागी गुरू कायरक अगर्ण नमस्कार.